तेजस्वी है तो ताकत है, इनकलाब और क्रांति की ये तो अमानत है, सबको शिक्षा सबको प्रगति सबकी हिफाजत है, तेजस्वी है तो ताकत है। दरअसल lalu prasad yadav ने ये ट्वीट किया और ट्वीट करके आरजेडी का Campaign song लॉन्च कर दिया जिसका नाम तेजस्वी है तो ताकत है। तीन मिनट छप्पन सेकंड का ये गाना लॉन्च किया गया है राष्ट्रीय जनता दल के द्वारा, जो तेजस्वी के लिए है, तेजस्वी को डेडिकेटेड है। और इसके माध्यम से बिहार की जनता को ये बताया गया है कि तेजस्वी प्रसाद यादव जब सत्रह महीने का कार्यकाल में उप मुख्यमंत्री रहे तो उन्होंने क्या-क्या काम किया है। अब आप समझिए कि lalu prasad yadav तेजस्वी प्रसाद के लिए जब ये ट्वीट करते हैं और उसमें इन्हीं लाइनों का जिक्र करते हैं कि तेजस्वी है तो ताकत है, इनकलाब और क्रांति की ये तो अमानत है, सबको शिक्षा सबको प्रगति सबकी हिफाजत है, तेजस्वी है तो ताकत है। एक समझिए कि एक पिता जब अपने बेटे के लिए ये लिखता होगा तो उस बेटे के लिए क्या, वो बेटा क्या महसूस करता होगा। एक तरफ तेजस्वी लगातार बीमार होने के बाद रैली कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी और एनडीए पर हमलावर हैं, लगातार ये दावा कर रहे हैं कि हम बिहार में एनडीए को जीतने नहीं देंगे। और दूसरी तरफ तेजस्वी प्रसाद यादव के लिए आरजेडी के तरफ से ये गाना Campaign song लॉन्च होना क्या बतलाता है। आप समझिए कि उस गाने को जब आप सुनेंगे तो उसमें जिक्र किया गया है कि तेजस्वी प्रसाद यादव ने क्या-क्या काम किया है। उस गाने में बताया गया है कि शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा तेजस्वी प्रसाद यादव ने दिलवाया है, जातिगत जनगणना तेजस्वी प्रसाद यादव ने करवाया है, चार लाख नौकरी तेजस्वी प्रसाद यादव ने दिया है। उसके बाद आरक्षण की सीमा को बढ़ा करके पचहत्तर प्रतिशत तक कर दिया गया, ये भी तेजस्वी की देन है। सड़क पुल बाईपास बिहार में जितने बने हैं ये सब तेजस्वी प्रसाद यादव की देन है। खेलों में मेडल लाओ नौकरी पाओ, ये अनूठा पहल तेजस्वी प्रसाद यादव का देन है। उसके बाद बताया गया है कि बिहार में टूरिज्म जो बढ़ा है ये भी तेजस्वी प्रसाद यादव की देन है। उसके अलावे ये बताया गया है कि सत्रह महीने के कार्यकाल में तेजस्वी प्रसाद यादव ने बिहार के लिए क्या-क्या काम किए हैं। उसके अलावे ये भी बताया गया है कि तेजस्वी प्रसाद यादव अगर वापस से सत्ता में आएंगे तो कैसे बदलाव करेंगे, युवाओं के लिए वो क्या करेंगे, रोजगार की बात की गई है, महंगाई को दूर करने की बात उस Campaign song में की गई है। और उसके बाद इसको Campaign song को लॉन्च किया गया है राष्ट्रीय जनता दल के द्वारा। और लॉन्च होते ही lalu prasad yadav ने जब ये ट्वीट किया और ट्वीट करके इस गाने को जारी किया, तब सोशल मीडिया पर इस बात की चर्चा होने लगी कि तेजस्वी ने आखिर क्या-क्या किया है। उसके बाद lalu prasad yadav का ये ट्वीट भी लगातार लोग रीट्वीट करने लगे, उसको शेयर करने लगे और लिखने लगे कि एक पिता एक बेटे को कैसे प्रमोट कर रहा है। अब आप समझिए कि तेजस्वी प्रसाद यादव एक तरफ जहां महागठबंधन की तरफ से अकेले स्टार प्रचारक बन के घूम रहे हैं, अकेले लगातार जनसभा कर रहे हैं, दवा लेकर के, सुई लेकर के वो घूम रहे हैं और प्रचार कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि मैं तभी रेस्ट करूंगा जब मोदी जी को रेस्ट करवा दूंगा। तेजस्वी प्रसाद यादव को डॉक्टर ने तीन दिन बेड रेस्ट करने की सलाह दी है और तेजस्वी प्रसाद यादव बेड रेस्ट नहीं कर रहे हैं, वो लगातार सभा कर रहे हैं। और तेजस्वी प्रसाद यादव अपने जनसभा में इस बात का जिक्र करते हैं कि डॉक्टर ने जब मुझे कहा कि आप रेस्ट कीजिए, तब हम उनको बोले कि जब तक हम मोदी जी को रेस्ट ना करवा दें तब तक हम रेस्ट नहीं करेंगे। अब आप समझिए कि एक तरफ तेजस्वी प्रसाद यादव लगातार हमलावर हैं एनडीए पर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर और भारतीय जनता पार्टी के बड़े बड़े नेताओं पर, तो वहीं दूसरी तरफ तेजस्वी प्रसाद यादव या फिर यूं कहें राष्ट्रीय जनता दल और lalu prasad yadav के द्वारा इस गाने को लॉन्च करके बिहार में माहौल बनाने का प्रयास किया जा रहा है और ये बताने का प्रयास किया जा रहा है कि तेजस्वी प्रसाद यादव ने सत्रह महीने में क्या-क्या काम किया है और उसके बाद तेजस्वी यादव का विजन क्या है, ये इस गाने के माध्यम से बताने का प्रयास किया गया है। बाकी इस गाने को लेकर के, इस थीम सॉन्ग को लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट के माध्यम से अपना प्रतिक्रिया हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction. मेरा नाम वेद प्रकाश है, कैमरे के पीछे है पप्पू सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।